Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सी सब्जी। तो यहाँ मैंने प्याज लिया है, दालचीनी, काली मिर्च, बड़ी इलायची और छोटी इलायची, ये सब ले लिया है और इसको ग्राइंड किया है मिक्सी में। इसका एक परफेक्ट, बिल्कुल सॉफ्ट, बहुत ही बारीक बैटर बना लिया है, पेस्ट बना लिया है। अब एक कटोरी में लेंगे दो टेबलस्पून दही। दही आपकी ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले, हल्दी आधा छोटा चम्मच, मिर्च आधा छोटा चम्मच, धनिया पाउडर आधा छोटा चम्मच और गरम मसाला आधा छोटा चम्मच, थोड़ा सा नमक वन फोर्थ। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। दही में जो भी गांठें होती हैं, लम्स होते हैं, उनको अच्छे से फोड़ेंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो दही को पहले ही आप किसी छलनी से छान लें, जैसे कि चाय की छलनी या किसी और से छलनी से छान लें इसे। और इस सबको अच्छे से हम फेंटेंगे, पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। तब तक हम करेंगे आगे की तैयारी। तो मैंने यहाँ पे ये पालक ली है, सौ ग्राम पालक है, इसको हम बारीक कट कर लेंगे इस तरह से। और अब ये ली है सौ ग्राम उड़द की धुली हुई दाल, इसको दो घंटे पहले सोक कर दिया था, भिगो दिया था पानी में। और अब इसको हम मिक्सी में पीसेंगे। इसमें नमक ऐड करेंगे, जीरा ऐड करेंगे और थोड़ी सी अदरक भी ऐड करेंगे इसमें, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर और इसको एक अच्छा पेस्ट बना लेंगे। अब इसमें हमने जो पालक कट की थी वो ऐड कर देंगे। तो बर्तन थोड़ा बड़ा लें, उसके बाद इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारी पालक जो है वो सॉफ्ट हो सके। और इसको 10 मिनट के ढक के छोड़ दिया है। 10 मिनट बाद हमारी पालक अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अब हम इसको इस शेप में छोटे-छोटे से इसके पकौड़े या बड़े आप जो भी कहते हैं वो फ्राई करेंगे। ऑयल का फ्लेम आपका मीडियम होना चाहिए और फ्लेम भी आप अपने हिसाब से सेट करें। तो यहाँ पे फ्लेम भी मैंने मीडियम ही रखी है और इनको उलटते पलटते हुए अच्छे से दोनों तरफ से फ्राई होने तक, गोल्डन होने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो ये दाल और पालक की पकौड़े हमने रेडी कर लिए हैं। इनको आप स्नैक्स में भी बना सकते हैं, इवनिंग में भी बना सकते हैं, चाय के साथ या फिर उसके साथ भी। लेकिन आज हम इसकी बहुत ही टेस्टी सी सब्जी बना रहे हैं। तो पकौड़े रेडी हो चुके हैं, सारा तेल निकाल दिया है, एक टेबल स्पून ऑयल छोड़ दिया, उसमें जीरा डाल दिया, हींग डाल दी और जो हमने पेस्ट बनाया था वो ऐड कर दिया। तो इसको अच्छे से चलाएंगे, अच्छे से फ्राई करेंगे। और आप देख सकते हैं दही में जो हमने मसाले ऐड किए वो अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, फ्लेवर छोड़ चुके हैं अपना। तो अब इसमें हम इसे ऐड कर देंगे, मिक्स करेंगे अच्छे से। फ्लेम को अपने हिसाब से रखें, मीडियम रखा है मैंने। इसको चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है, नमक अपने हिसाब से डालें, ये ग्रेवी के लिए नमक है। तो अब इसको अच्छे से भून लिया है। आप देख सकते हैं ऑयल छूट चुका है, इसका मतलब हमारे मसाले और दही अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें मैं थोड़ी सी डालूंगी मटर, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना चाहें डालें, सीजन है मटर का तो इसलिए मैंने थोड़ी सी मटर ऐड कर दिया इसमें।
एक गिलास यानी लगभग सौ ग्राम, डेढ़ सौ ग्राम पानी ऐड कर दिया है। तरी पतली गाढ़ी आप जैसी रखना चाहें ग्रेवी, उस हिसाब से पानी ऐड करें। पाँच मिनट तक बॉईल किया इसको मैंने और अच्छे से बॉईल हो चुकी है। और अब इसमें हमने जो पकौड़े बनाए थे वो ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो आप इसमें चाहें दही की जगह टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, पर दही से इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। पाँच मिनट के लिए इसे हमने कुक कर लिया। लो फ्लेम पे ढक के पाँच मिनट बाद हमारी ये दाल और पालक की टेस्टी सी सब्ज़ी रेडी है, जिसे आप किसी भी चीज़ के साथ रोटी, पराठे या चावल के साथ खा सकते हैं। तो सर्व करेंगे इसको हम। Thank you so much for watching my video. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.